Hello dear students, DOE Mission بنیاد, हमारा कनित का आज हम D7 करेंगे बिटा देखिए यहाँ पर एक वील बनाया गया गया जिसमें कुछ इंग्लिश के अलफाबेट्स लिखे हैं और कुछ हमाँ पास नमबर्स लिखे हुए सबसे पहले तो हमें यह पता लगाना है कि यह जो कुछ code words इसने लिखे हैं तो 1 किसके लिए यूज किया गया है, 5 किसके लिए यूज किया है ल आएगा, 15 पे O आता है, फिर 8 पे H आगया, इधर से देखते हैं, 13 पे M आज आएगा, फिर 9 पे I, 20 पे T and V आगया अब हमने यह जितने भी नमबर्स थे हमने उनको पता लगा लिया कि इंग्लिश के अलफाबेट कौन से होंगे इनकी जगह अब हमें यह कोश्चन सॉल्फ करने है, बेटा, 90 माइनस 81, what is this, 9 है न, आप इसे मेंटली भी कर सकते हैं, so 9 की जगह हमें क्या कोड लिखना है, I 6 प्लस 6, what is this, 12, तो 12 के लिए हमें पैस किया है, L, 8 प्लस 7, 15, O आगया, 20 प्लस 2, 22, that means V, 93 माइनस 88, क्या बनेगा देखिए, E बन गया, क्योंकि 5 बचा आपके पास, now 50 माइनस 37, that is 13, M आ गया, 0 प्लस 1, 1 होता है, तो A आ गया, 73 माइनस 53, 20 बचा तो उसके लिए हम T रिखेंगे, and this is H, क्योंकि अब हमारे पास क्या बचेगा, 8, अब बताएए उसने पूचा उत्रों में कौन सी बात चु पी है, very clear, very interesting, I love math, अब बीटा देखिए, यहां पे कुछ कलर बॉक्स बना रखे है, और उनमें कुछ आंसर लिखे है, अगर आपका आंसर 356 आता है, तो हमें इन कोश्चन के आंसर में, रेट कलर करना है, अगर 562 आया मेरा आंसर है, तो मैं वहां ब्लैक कलर करूंगी, औ हमें खाली बॉक्स को कलर करना है, तो सबसे पहले कोश्चन सॉल्व करते है, 325 जमा 237, प्लस आपको आता है, 5 प्लस 7, 12, वन कैरी के उपर, 6 बन गया, और दिस इस 5, 562, तो ब्लैक कलर करेंगे, अब हम, अब दूसरा कोश्चन सॉल्व करते है, प्लस का है यह भी, 455 निल क्या रंग आ गया, 999-6, 43, वेरी इसी, 356, रैट कलर हो गया, अब इसी के अकॉर्डिंगली, यह जो कोश्चन है, आप अपने आप सॉल्व करेंगे, और इनके बॉक्स को कलर करेंगे, कीप और लानिंग बिटा, स्टेपलेस्ट,